आपके इस आत्मविश्वास को जोड़ दिया जाता है बहुत सारी और चीज़ों से भी, संस्थाओं पर सवाल उठाए जाते हैं और विपक्षी दल जो आपके ऊपर एक बहुत संगीन आरोप लगाते हैं सरकार पर, वो ये कि संस्थाओं को प्रभावित किया जाता है और उसमें इलेक्शन कमीशन का नाम, क्योंकि उस संस्था पर सबका, जनता का भरोसा है। इसीलिए मैं इस आरोप पर आपका जवाब चाहती हूँ कि वो कहते हैं पहले चरण का जब चुनाव हुआ तो मतदान के आंकड़े आने में ग्यारह दिन क्यों लग गए, क्यों उन आंकड़ों को छुपाया जा रहा है? इस आरोप पर क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा और मैं कम से कम aaj tak से अपेक्षा करता हूँ, और हो सकते तो इंडिया टुडे भी, इंडिया टुडे ना आपका, हाँ, दोनों से, कि जो इलेक्शन कमीशन ने एक चिट्ठी लिखी है, उस चिट्ठी पर ही विद्वानों की डिबेट हो, पॉलिटिशियनों की नहीं। जो एक्सपर्ट है, जो इस विषय को जानते हैं, उनकी डिबेट हो। और उन्होंने सही किया गलत किया, क्योंकि मैं इसी के लिए कोई कमेंट करूँ ठीक नहीं है। दूसरा, इलेक्शन कमीशन ये जो इंस्टीट्यूट है, करीब करीब पचास साठ साल तक सिंगल मेंबर रही है। और मज़ा ये है कि इलेक्शन कमीशन से जो लोग निकले वो कभी गवर्नर बने, कभी एमपी बने, कभी पार्लियामेंट का चुनाव लड़ने गए आडवाणी जी के सामने। मतलब उन्होंने कैसे लोगों को बिठाया था, इसका उदाहरण है। उस जमाने के जो इलेक्शन कमीशन जो रिटायर हुए, जो बैठे हैं, वे आज भी उसी पॉलिटिकल फिलोसॉफी को प्रमोट करने वाले ट्वीट करते हैं, ओपिनियन अपने देते हैं, आर्टिकल लिखते हैं। इसका मतलब अब जाकर के इलेक्शन कमीशन पूर्ण रूप से स्वतंत्र बना है। और मैं चाहूँगा aaj tak से, और मुझे पक्का विश्वास है, अभी नहीं तो कभी न कभी आप लोग करेंगे, कि भारत के इलेक्शन कमीशन के जो यात्रा है उस पर एनालिसिस हो। मेरा दूसरा कहना है, दुनिया में भारत के ब्रांडिंग के लिए जो हमारे पास अलग-अलग चीज़ें हैं, जैसे मैं जब दुनिया को कहता हूँ मेरे यहाँ 900 टीवी चैनल है, वो टीवी चैनल मेरे साथ क्या करती है मेरा मुद्दा नहीं है। मैं दुनिया को बताता हूँ ये मेरा देश है, 900 टीवी चैनल, तो सुन करके चौंक जाते हैं उनको, क्या 900 टीवी चैनल, और मैं कहता हूँ इतने लैंग्वेजेस में है, तो परेशान हो जाता है। तो मेरे लिए 900 चैनल मुझे दिन रात क्या करते हैं वो अलग विषय है, लेकिन 900 चैनल होना मेरे देश की ताकत है। तो मैं दुनिया के सामने ले जा, भारत का इलेक्शन कमीशन, भारत की इलेक्शन प्रोसेस, ये विश्व के लिए एक बहुत बड़ा अजूबा है। ये हम सबका कर्तव्य है कि हमारे देश का ब्रांडिंग करें। मैं तो चाहता हूं कि आप लोगों ने विश्व भर से अलग-अलग मीडिया हाउसेस को यहाँ इनवाइट करना चाहिए चुनाव में।
दो हेलिकॉप्टर उनके लिए ले लेना चाहिए। हैं? कुछ गलत नहीं है जी।
ये आपने अच्छा आइडिया दिया अगले बार के लिए।
बस सच बताऊं, इससे आपका भी एक ग्लोबल बनेगा। जैसे इस बार हमारे यहाँ कई पॉलिटिकल पार्टी के लोग आए दुनिया भर से, आए, कुछ ऑब्जर्वर के रूप में लोग आते हैं, देखने के लिए आते हैं। सचमुच में भारत का लोकतंत्र का उत्सव और भारत के सामान्य मानवी के लोकतंत्र की समझ, और कितना बड़ा मैनेजमेंट है जी, लाखों लोग लगते हैं जी, और समय सीमा, ये अद्भुत काम है जी। ये ये बहुत बड़ा, मैं तो मानता हूँ दुनिया की यूनिवर्सिटी एक केस स्टडी है। और आपके अरुण पुरी जी पढ़ने के लिए गए, उनको कहिए कि भारत के इलेक्शन प्रोसेस पर वहाँ की उनकी यूनिवर्सिटी केस स्टडी करे। ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है हिंदुस्तान का जी, हमने गर्व करना चाहिए।
तो आपने aaj tak का हेलिकॉप्टर शॉट देखा कि नहीं देखा?
मैं समय नहीं मिला मुझे, देखा नहीं, लेकिन मुझे चिंता जरूर रहती थी कि क्योंकि इतनी आपाधापी में अच्छे हेलिकॉप्टर मिलेंगे नहीं मिलेंगे, आपको लैंडिंग करने के लिए मिलेगा नहीं मिलेगा, और कोई वीआईपी मूवमेंट होगी तो आपको उड़ने की रुकावट हो जाएगी, वेदर प्रॉब्लम होंगे, यानी ये सरल नहीं है जी, बड़ा कठिन है।